हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ सब लोग ठीक होंगे, अच्छे होंगे। और आज हम पढ़ेंगे more about computers class 2 में Riseup gk. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मोर अबाउट कंप्यूटर्स, कंप्यूटर्स के बारे में हमें जानना है। साथ ही यहाँ पे लिखा है read the clues and below and find the answer in the word grid. तो हमें यहाँ पे क्या करना है, इस वर्ड में हमें आंसर भी फाइंड करना है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा मैं छोटा करता हूँ, ठीक है ना। चलिए अब देखिए यहाँ पे, यहाँ से हम इस क्वेश्चन को करना शुरू करेंगे। इसमें 8 चीज़ें हैं, इन सभी को हमें करना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है, पहला हमारा the term that refers powering on a computer. थोड़ा सा इसको बड़ा कर देता हूँ मैं, ठीक है। चलिए अब ठीक है ये। तो अब यहाँ पे हम आते हैं, पहला क्वेश्चन हमारा क्या लिखा है, name that refers powering on a computer sound like a name of a shoe. तो हमें ये बताना है कि जब हम कंप्यूटर का पावर ऑन करते हैं तो हमें किस टाइप की साउंड सुनाई पड़ती है। तो ये होती है बूट की, B double O T boot. अब बूट हमें कहाँ पे दिख रहा है, हमें इसको क्या करना है, इस ग्रिड में खोजना है। तो बूट कहाँ पे है, देखिए यहाँ पे है, B double O T boot, ठीक है दोस्तों। चलिए तो आपका फर्स्ट हो गया। सेकंड पे आते हैं the physical part of the computer. तो देखिए फिजिकल पार्ट किसे कहते हैं कंप्यूटर में, स्टार्ट विथ एच, यहाँ पे एक क्लू भी दे रखा है एच। तो फिजिकल पार्ट हम उसे कहते हैं कंप्यूटर में जिसे हम टच कर सकते हैं अपने हाथों से, तो उसे हम कहते हैं हार्डवेयर। क्या कहते हैं, हार्डवेयर। अब हार्डवेयर आपका कहाँ पे है दोस्तों, ये है आपका सबसे ऊपर, एच ए, देखिए H A R D hard, W A R E hardware, ठीक है ना, ये आपका हो जाएगा हार्डवेयर। तो सेकंड भी हो गया। थर्ड पे आते हैं screen that comes when the computer is switch on and show all the icons, start with D. Question ये कह रहा है कि जब आपका कंप्यूटर ऑन हो जाता है तब आपकी जो स्क्रीन पे दिखता है वहाँ पे छोटे-छोटे आइकॉन्स दिखते हैं। देखिए यहाँ पे दिख रहे हैं छोटे-छोटे आइकॉन्स, तो इसे हम क्या कहते हैं, तो इसे हम कहते हैं दोस्तों डेस्कटॉप, क्योंकि ये डी से शुरू हो रहा है तो क्या होगा, डेस्कटॉप। अब डेस्कटॉप आपका कहाँ पे लिखा हुआ है, ये है आपका यहाँ पे D E S K desk T O P top, तो ये आपका हो जाएगा डेस्कटॉप। तो थर्ड भी हो गया। फोर पे आते हैं, hardware device which allow you to click and drag words and icons on the screen, start with M. Question ये कह रहा है कि आपके पास एक ऐसी हार्डवेयर डिवाइस है जिसे आप क्या कर सकते हैं, क्लिक कर सकते हैं और साथ ही साथ उसको एक जगह से दूसरी जगह ड्रैग कर सकते हैं, किसी भी वर्ड्स को या आइकॉन्स को किस पे, स्क्रीन पे। उसका नाम एम से शुरू होता है तो वो क्या है, तो वो है माउस। क्या है दोस्तों, माउस, ठीक है ना। तो माउस कहाँ पे है आपका, ठीक है, ये हमें ढूंढना पड़ेगा यहाँ पे। तो ये है आपका माउस यहाँ पे, M O U S E mouse, ठीक है। चलिए अब आगे आते हैं। क्वेश्चन है फोर नंबर भी हो गया, हम आते हैं फाइव नंबर पे। A board with many keys that allow you to type data on the screen start with K. Question ये कह रहा है कि आपको एक ऐसा डेटा इनपुट करने के लिए चाहिए जो, जिसमें बहुत सारे कीज़ होते हैं, बहुत सारे बटन होते हैं, वो क्या है, तो वो है आपका कीबोर्ड। क्या है दोस्तों, कीबोर्ड। तो कीबोर्ड आपका कहाँ पे है, इसे हमें ढूंढना पड़ेगा। तो देखिए कीबोर्ड आपका यहाँ पे है, K E Y B O A R D board, keyboard, ठीक है। तो हमने इतना कर लिया है फाइव। अब सिक्स पे आते हैं। He was called the father of computers, his name is the Charles sorry Babbage, what is the first name. तो यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा गया कि फादर ऑफ कंप्यूटर किसे कहते हैं, तो वो है चार्ल्स बेबेज। तो उनका क्वेश्चन ये पूछा है कि what is the first name, तो उनका फर्स्ट नेम क्या था, चार्ल्स बेबेज। तो बेबेज आपको यहाँ पे दे रखा है, तो आपको चार्ल्स खोजना है यहाँ पे, कहाँ पे है चार्ल्स, तो ये है यहाँ पे C H A R L E S Charles, ठीक है। चलिए अब आगे आते हैं, आगे आते हैं तो यहाँ पे है seven number, the blinking line that lets you that you know where you are on the screen. देखिए क्वेश्चन पे क्या होता है, एक छोटा सा आ, ऐसे एरो बना रहता है, ठीक है ना। इस एरो को हम क्या कहते हैं, क्वेश्चन यही आपसे पूछ रहा है। ये ब्लिंक करता रहता है और आपको बताता है कि आपका जो माउस है, आपका जो पॉइंटर है वो स्क्रीन पे कहाँ पे है। तो उसका नाम शुरू होता है सी से, तो उसे हम कहते हैं कर्सर। क्या कहते हैं, कर्सर। तो कर्सर कहाँ पे लिखा हुआ है, ये यहाँ पे है, C U R S O R cursor, ठीक है। चलिए अब सेवन नंबर भी हो गया, एट नंबर पे आते हैं। The display unit of the computer start with M, मतलब कि जो भी चीज़ें हम इनपुट करते हैं वो हमें कंप्यूटर पे दिखता है, ठीक है। उसे आउटपुट डिवाइस के नाम से भी जाना जाता है। तो वो हम जैसे मान लीजिए आपने अपना नाम लिखा, ठीक है, तो वो आपको कहाँ पे दिखेगा, इस मॉनिटर स्क्रीन पे दिखेगा, ठीक है ना। तो इस मॉनिटर स्क्रीन पे जब आपको ये दिखेगा तो इसे हम क्या कहते हैं, तो इसे हम कहते हैं मॉनिटर। क्या कहते हैं दोस्तों, मॉनिटर। तो मॉनिटर आपका कहाँ पे लिखा हुआ है, ये है आपका यहाँ पे, M O N I T O R monitor, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है और आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। तो दोस्त अगर आपको ये वीडियो समझ में आया और अच्छा लगा तो आप वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड फाइनली वीडियो देखने thanks for watching Sudhir tutorials.